दोस्तों, अगर आप लोग चश्मा पहनते हैं तो आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है कि अब आप लोगों को चश्मा पहनने की जरूरत नहीं है। मार्केट के अंदर एक ऐसी दवा आ चुकी है, उसको अगर आप लोग आंखों में डालेंगे तो उसके बाद में आपको चश्मा पहनने की कोई आवश्यकता नहीं है। बोला सर इसके बाद तो जितनी भी चश्मे की दुकानें हैं वो सब बंद हो जाएंगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी दुकानें बंद हो जाएंगी। वो जो आई ड्रॉप है वो कुछ घंटों तक ही असर करती है, छह से आठ घंटे तक। तो फिर ये हुआ कि मार्केट के अंदर वो जो आई ड्रॉप है वो अब बहुत बिकेगी। साढ़े तीन सौ रुपए की वो जो आई ड्रॉप है वो अब कितना कमाल कर पाएगी वो हम लोग देखने वाले हैं। लेकिन क्या वाकई में चश्मा उतर सकता है? आप लोगों ने प्रेस बायोपिया एक बीमारी का नाम सुना होगा। बेसिकली कोई बीमारी होती ही नहीं है। जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है, चालीस साल के बाद में वैसे वैसे इंसान को कम दिखाई देना शुरू हो जाता है और उसके बाद में जो लेंस की कैपेसिटी है वो भी कम हो जाती है। एक कंपनी है इंडिया के अंदर, उसने ये दावा किया है कि आप हमारी दवा अगर आंखों में डालेंगे तो आपका चश्मा उतर जाएगा। लेकिन इससे पहले यूएसए ने इसको ऑलरेडी एक्सपेरिमेंट किया था, बहुत पहले से यूएसए के अंदर चल रही है और उसी के बिहाफ पर वही केमिकल्स जो हैं उनका यूज करते हुए आज इंडिया के अंदर इसको लॉन्च कर दिया गया है और डीजीसीआई ने इसको अप्रूवल भी दे दी है। लेकिन क्या वाकई में ये जो आई ड्रॉप है वो चश्मे को उतार सकती है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। जब भी हम लोग मार्केट के अंदर आंखों की दवा लेने के लिए जाते हैं तो डॉक्टर ये पूछते हैं, मतलब जो फार्मास्यूटिकल वाला ये पूछता है कि आखिरकार आपको दवा कौन सी दी जाए, कि आपको पास में दिखाई नहीं देता है, दूर का दिखाई नहीं देता है, या फिर कोई और प्रॉब्लम है। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चनिंग होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष या फिर उम्र के बढ़ने के साथ साथ में लेंस की कैपेसिटी कम हो जाती है। ऐसी बहुत सारी जो बीमारियां हैं वो आज आंखों में देखने को मिलती हैं। उन्हीं के इलाज के लिए आज मार्केट के अंदर एक दवा है जिसका नाम है प्रेस यूवी, यानी कि प्रेस व्यू उसका नाम है। चलिए सबसे पहले a new eye drop for presbyopia. तो अभी हम लोग समझते हैं कि आखिरकार ये प्रेस बायोपिया क्या होता है। A condition that impairs the ability to see things up close was recently approved by India's drug regulator. Presbyopia के लिए एक दवा जो है वो मार्केट के अंदर आई और डीजीसीआई ने उसको क्या किया, अप्रूवल दे दी है। मुंबई बेस्ड एक कंपनी है एंटॉड, इसका नाम है एंटॉड फार्मास्यूटिकल्स, उनके द्वारा एक दवा जो है वो डेवलप की गई है और उसके अंदर ये केमिकल जो है वो मौजूद हैं और उसका नाम क्या है, press UV, press UV eye drop. और उसको आंखों में डालने से काफी हद तक चश्मा जो है वो पहनने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हम लोग अपने टॉपिक पर वापस आए उससे पहले हंड्रेड डेज का हार्ड चैलेंज। दोस्तों आप लोगों ने काफी अप्रिशिएट किया है, बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं वो अब इसका फायदा लेना शुरू कर चुके हैं, क्योंकि आज लगभग बारह दिन हमको इस चैलेंज के हो चुके हैं। अभी भी नाइंटी डेज हमारे इस चैलेंज के बाकी है, हंड्रेड डेज का चैलेंज है। अगर कोई एजुकेटर आपके साथ में सौ दिन तक बना हुआ है और आप लोगों को कह रहा है कि आप अपनी जिंदगी के अंदर सुधार कीजिए, तो फिर क्यों आप लोग चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करते हैं? बड़ा जबरदस्त चैलेंज है। 100 डेज तक 100 एडवांस टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएंगी और स्पेशल प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस भी आप लोग के लिए रखे जाएंगे। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज करना है, जिससे आप लोग इस एडिक्शन से बाहर निकल सकते हैं। अगर आप लोग चाहें तो 175 डेज का हार्ड चैलेंज कॉम्बो भी ले सकते हैं। 75 डेज पहले वाले और 100 डेज अभी चल रहे हैं। जीकेजीएस वनडे एग्जाम्स की जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके जीकेजीएस के लिए एक बैच चल रहा है, जिसमें अभी हम लोगों ने वर्ल्ड ज्योग्राफी को शुरू कर दिया है। डेली 4 पीएम पर हमारी लाइव क्लास होती है। जैसे एनटीपीसी की वैकेंसी निकली है तो आप लोग जरूर जीकेजीएस को यहां से पढ़ सकते हैं। चलिए बात करते हैं इस आई ड्रॉप की। आई ड्रॉप अभी मार्केट के अंदर चल रही है। इस आई ड्रॉप की जो कीमत है वो है थ्री फिफ्टी रुपीज। थ्री फिफ्टी रुपीज की कीमत है, लेकिन एक बार आई ड्रॉप डालने के बाद 6 से 8 घंटे तक इसका असर होता है। कंपनी ने बताया है कि 6 से 8 घंटे तक असर खत्म होने के बाद आप वापस से वो आई ड्रॉप आंखों में डाल सकते हैं। दोनों आंखों के अंदर एक एक बूंद जो है वो डालनी पड़ेगी और वापस से आपकी आईसाइट जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि इस दवा का यूज एक दिन के अंदर दो बार करना पड़ेगा और ये कोई परमानेंट इलाज नहीं है, आपको लगातार इस दवा का यूज करना पड़ेगा। इसलिए कंपनी जो है वो एज ए मार्केट देख रही है कि बहुत जबरदस्त तरीके से हमारी सेल जो है वो होने वाली है। हो सकता है कि बहुत सारे लोग जो है वो इसके अंदर अब फायदा लेना शुरू कर दे, लेकिन मेन प्रॉब्लम क्या है, इसके अंदर एक केमिकल यूज हो रहा है, वो है पीलोकार्पिन। पीलोकार्पिन ये जो केमिकल यूज हो रहा है, ड्रग यूज हो रही है, इसके साइड इफेक्ट जबरदस्त हैं। खास तौर पर ग्लूकोमा जिनको होता है उनके अंदर इस केमिकल का, इस ड्रग का यूज करते हैं, इसलिए डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि ये साइड इफेक्ट भी करेगा। चलिए पहले हम लोग समझते हैं कि प्रेस बायोपिया क्या होता है। इस नॉर्मल आंख को आप लोग देखिए कि जब भी हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए जाते हैं तो उस ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई ना कोई लाइट गिर रही होती है और वही लाइट हमारी आंखों के अंदर आती है। जब ये लाइट हमारी आंखों के अंदर आती है तो एक फोकस पॉइंट होता है, इमेज जो है वो यहां पर बनती है। अगर इस इमेज का बनने का जो पॉइंट है या तो वो पहले शिफ्ट हो जाए तो भी प्रॉब्लम है, और अगर बाद में शिफ्ट हो जाए तो भी प्रॉब्लम है। अगर वो पहले शिफ्ट होता है तो उसको कहते हैं निकट दृष्टि दोष, और अगर दूर शिफ्ट होता है तो उसको कहते हैं दूर दृष्टि दोष। लेकिन होना यहां पर चाहिए वो उसको शिफ्ट कर देता है। जब वो शिफ्ट होता है तो वो फिर पॉइंट जो है, फोकल पॉइंट, वो यहां पर शिफ्ट हो जाता है और इसको हम लोग कहते हैं दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष। जरा मतलब उम्र बढ़ने के साथ साथ में फिर ये दोष जो है वो दिखाई देना शुरू हो जाता है। इसको ही हम लोग क्या कहते हैं, प्रेस बायोपिया कहते हैं। हमारी आंखों के अंदर एक नेचुरल लेंस पाया जाता है जिसकी फ्लेक्सिबिलिटी जबरदस्त होती है। छोटे बच्चे जो होते हैं उनके अंदर उस नेचुरल लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी काफी अच्छी होती है, लेकिन उम्र बढ़ने के साथ साथ में वो जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो कम होने लगती है। अब चाहे उसका रीजन कुछ भी हो, जैसे मान लीजिए कि हमारी आंखों के अंदर जो लुब्रिकेंट होता है वो धीरे धीरे सूखने लगता है, तो उसी को फुलफिल करने के लिए हम लोग आई ड्रॉप डालना शुरू कर देते हैं। तो जो लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी है वो उम्र के बढ़ने के साथ साथ में कम जो है वो हो जाती है। इससे क्या इफेक्ट पड़ता है, छोटा बच्चा जब किसी ऑब्जेक्ट को देखता है तो वो अपने अकॉर्डिंग उस फोकस को एडजस्ट कर लेता है, लेकिन उम्र बढ़ने के साथ साथ में पच-, पचास से पचपन साल होने के बाद बाद में वो जो फोकस है जो कि फ्लेक्सिबल लेंस के कारण हो रहा था वो अब इतना आसानी से नहीं हो पाता है और इसी कारण से प्रेस बायोपिया होता है। उसके इलाज के लिए ही मार्केट के अंदर ये दवा जो है वो हम लोग देख रहे हैं। अगर हम लोग चश्मे का यूज करते हैं तो बाईफोकल लेंस का यूज करते हैं। बाईफोकल लेंस के अंदर कॉन्केव और कॉन्वेक्स, उत्तल लेंस और अवतल लेंस दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। आप लोगों ने बड़े बुजुर्ग के जो चश्मे देखे होंगे तो नीचे की तरफ एक अलग से पार्टीशन देखा होगा, जहां पर अगर उनको कोई पास की वस्तु देखनी होती है तो वो फिर नीचे वाले लेंस से देखते हैं। लेकिन मार्केट के अंदर हाल ही के अंदर एक नए चश्मे आ गए हैं जहां पर जो नीचे का जो कि अलग से दिखाई देता था लेंस, उसको अब क्या कर दिया है, इसके साथ में मिक्स कर दिया है। अगर कोई चश्मा लगाता है तो अब उसको आसानी से पता नहीं पड़ता है सामने वाले को देखने पर कि इसने जो है वो बाईफोकल लेंस लगा रखा है, इसलिए बहुत सहूलियत जो है वो होती है। लेकिन मार्केट के अंदर ये जो प्रेस यूवी दवा है ये क्लेम कर रही है कि हम लोग इंडिया की पहली ऐसी दवा है जो कि इस बीमारी को, मतलब ये जो प्रेस बायोपिया है इसको दूर कर सकते हैं। The drug, drug maker claims Press UV is the first of its kind eye care medication in India. Bharat के अंदर पहली ये दवा है। डॉक्टर्स भी कह रहे हैं कि ठीक है, भारत के अंदर ये पहली ही दवा है, लेकिन बेसिकली क्या है, इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हैं। In a new twist, the drug regulator on September 11 suspended the license granted. Basically क्या हुआ था, 11 सितंबर को ही ये जो कंपनी है इसका लाइसेंस रद्द किया गया था। मतलब कंपनी से जुड़े हुए जो प्रोडक्ट हैं इनका लाइसेंस जो है वो रद्द किया गया था और रद्द करने के बाद में अब वापस से अप्रूवल जो है वो दी गई है। ठीक है, to manufacture and market Press UV. ठीक है, अब देखिए एक प्रॉब्लम इसके अंदर क्या आ रही है। In this regard you are inform that the pilocarpine, ये जो ड्रग है ये ही साइड इफेक्ट करता है ग्लूकोमा के इलाज के लिए, या फिर हम लोग कहते हैं जिनका शुगर होती है इनके इलाज के लिए इस ड्रग का यूज करते हैं। एक्चुअली में जब इस सॉल्यूशन का यूज किया जाता है तो एक निश्चित समय तक ही, एक लिमिटेड टाइम पीरियड तक ही उसका असर रहता है, लगभग 6 से 8 घंटे तक। लेकिन आप मुझे बताइए कि क्या किसी भी मेडिसिन को बिना क्लिनिकल ट्रायल के मार्केट में उतारा जा सकता है? नहीं ना। इसीलिए प्रेस यूवी का भी एक क्लिनिकल ट्रायल हुआ। तो ये जो पिलोकार्पिन ड्रग यूज हो रहा है ये बहुत ही साइड इफेक्ट करता है। Press UV is a prescribed base medication should be put as a single drop in each eye. एक आंख के अंदर एक ड्रॉप जो है वो डालनी है। इन द मॉर्निंग, सुबह के समय आप डालिए, और लगभग 6 से 8 घंटे तक इसका असर होता है। जैसे इसका असर कम होता है, अगर मान लीजिए कि अगर आपको लगता है कि और यूज करने की जरूरत है तो एक दिन के अंदर दो बार भी आप लोग यूज कर सकते हैं और 6 से 8 घंटे तक इसका यूज जो है वो चलता है। Drop should be put at least 15 minute before reading, मतलब जब आपको पढ़ना हो उससे 15 मिनट पहले ही आपको इस ड्रॉप को आंखों में डालना पड़ेगा। एक टेस्ट किया गया, क्लिनिकल ट्रायल किया गया, 3 क्लिनिकल ट्रायल किए गए और लगभग 324 जो पेशेंट्स हैं उनके ऊपर इस दवा की आजमाइश हुई।
उन पेशेंट्स के रिजल्ट तो वाकई में बड़े अच्छे थे कि हमको इसका फर्क जो है वो देखने को मिल रहा है, लेकिन जब इसके साइड इफेक्ट सामने आने लगे तो फिर आप देखिए कि side effects were all mild and the incidence of these also less than three percent. अब इसके साइड इफेक्ट जो है वो बड़े जबरदस्त हैं। आंखों के अंदर इरिटेशन होना, देखिए three more additional lines on the Snell's chart that is use for testing near vision. अब बेसिकली क्या है, इसके अंदर इरिटेशन होना शुरू हो जाती है, रेडनेस होना शुरू हो जाती है, ब्लरिंग होना शुरू हो जाती है और सिर में दर्द होना शुरू हो जाता है इस दवा के कारण। तो वाकई में दवा तो इंडिया के अंदर पहली बार बनाई गई है और एक नया इन्वेंशन तो कह ही सकते हैं, आंखों का चश्मा उतर ही सकता है कि अगर रेगुलर यूज करें, लेकिन रेगुलर अगर यूज करते हैं तीस दिनों तक, उसके बाद में फिर इसके साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। हाँ, कई बार यह हो सकता है कि आप किसी बड़े फंक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए जा रहे हैं और ओकेजनली आपने इसका यूज कर लिया, उसके लिए तो फिर भी प्रीफर है, लेकिन रेगुलर यूज के लिए डॉक्टर्स ने कहा है कि कहीं ना कहीं इसके साइड इफेक्ट जो है वो देखने को मिलेंगे। तो क्या वाकई में ये मार्केट के अंदर दवा जो है वो एक रिवोल्यूशन ला सकती है? मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप लोग हमारे हंड्रेड डेज के चैलेंज को जरूर एक्सेप्ट कीजिए। वाकई में अगर आप फोकस को, कंसंट्रेशन को इंक्रीज करना चाहते हैं, स्टडीज के अंदर बेहतर करना चाहते हैं, तो इस कोर्स के साथ में जरूर जुड़िए। हंड्रेड डेज के चैलेंज को आप किसी भी यूज में ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, तो चैलेंज कूपन कोड यूज करके आप लोग इसके साथ में जुड़ सकते हैं। आप लोग कहते हैं कि नहीं सर, हम तो 175 डेज का चैलेंज लेंगे, तो आप लोग कॉम्बो कोर्स के साथ में भी जा सकते हैं। भाई सौ दिन तो अभी चल ही रहा है, 75 डेज हम लोग और इसके अंदर एक्सटेंड करते हैं, तो 175 टेक्निक्स जो है वो आप लोगों के पास में अवेलेबल होंगी। ठीक है, चलिए, तो लेक्चर में सबसे बेहतरीन बात यह है कि क्या वाकई में चश्मा हट सकता है, ये क्वेश्चन मार्क है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।